जिनपग में बे मौसम ब्रसाथ होने की कारण राप्ती नदी और सर्यों नदी सहित उनकी सहयक नदिया खत्रे के निसान के बह रही है उपर बाड की सिती हुई उत्पने 12 अक्टूबर को भी बारिस होने के अनुमान के कारण जलादिकारी ने सभी बोडेओं परिशत के नर्सरी से ले करके कक्षा बारा तक के सभी स्कूल कॉलेश को 12 अक्टूबर को बंद करने का दिया निर्देश एडियम फाइनेंस ने दीजानकारी कहा नदियों के बढ़ते जलस्तर से 100 से अधिक गाओं है प्रभावित 25 गाओं हुए मेरंड राहत सामगरी का किया जा रहा है वित्रण प्रेमी काओं को महंगे गिफ्ट देने के लिए दिन में रेकी कर रात में घरों वा दुकानों में चोरी करने वाले दो अभियुकतों गोलु कुमार युव राजबाल लेगी को शापुर थाने के पुलिस ने किया गरिफ्तार चोरी का माल 5000 नगत दो दीसी तमंचे एक जिन्दा कार्तुस किया परामत स्पी सिटी ने किया खुलासा रक्षक ही बना भक्षक नेलामी की आड़ में बढ़ालकन स्थाने के दीवान ने कबाड़ी को बेच दी 22 लावारिस बाइक संदे होने पर थानेदार मधुप नात मिश्चा ने सुरू की चानबीन तो दीवान जितेंडर गौड और विवसाई विवेक गुपता रंगे हा गया जेल दो चैनिस नेचरो सहजाद और सलाम के ऊपर कैंट थानी की पुलिस ने किया गैंगेस्टर एक्ट के तहत कारवाई स्पी सिटी कृष्ण कुमार विश्णोई ने दी जानकारी सोमवार को जिला अधिकारी कृष्णा करोने स्वाई स्पी डॉक्टर गौरफ ग्रोवर ने नौक एन शेटर का किया निरक्शन परेटिकों के सुरक्षा वावाहनों के पार्किंग अस्थल का लिया जैजा अधिकारियों को दिया वर्ष्ण दिशान निर्देश स्वादेशी मैपल एप के माध्यम से आम नागरिकों को यादायात और सुरक्षा देनी था अच्छे ट्रेफिक ववस्ता को उपलब्द कराने के लिए स्पी ट्रेफिक एवं आर्टियों के अधिकस्ता में बैठक का किया गया आयोजन स्पी ट्रेफिक महिन रिपाल सिंग ने कहा मैपल एप से नागरिकों को रियल टाइम में मिल सकती है ट्रेफिक की जानकारी अवैद गांजा के साथ एक अभ्यूकता को कैन थानी की पुलिस ने किया गिरफतार एक किलो पचास ग्राम अवैद गांजा किया बरामत भीचा जील मनोविज्यान विभाग द्वारा दिगविजे नातसनात को तर महा विद्याले में आईजित दो दिवसी संगोस्टी का हुआ समापन मुकी अधिती ने कहा मानसिक बिमारियों के लक्षणों की जानकारी करके हो सकता है बचाओ और जनपक ने पास दिनों से हो रही लगतार बारिस 14 अक्टूबर तक बारिस होने की है संभावना एडियम फाइनेंस राजिस कुमार सिंग ने दी जानकारी झाल